अगर आप सच्चाई पूछें तो बीजेपी में अंदर ही अंदर बहुत ज़बरदस्त विद्रोह और आग सुलग रही है। प्रधानमंत्री जो कर रहे हैं, वो कोरी राजनीति है। और अगर और कड़े शब्दों में कहूँ तो ये राजनीतिक धंधे से ज़्यादा और कुछ नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय संविधान की शपथ ली है और संविधान कहता है कि जो भारत है, देश है, यानी सरकार है, वो किसी उस धर्म से उसका कोई लेना देना नहीं है। देश धर्मनिरपेक्ष है और सरकार का कोई धर्म नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगर प्रधानमंत्री नहीं है, तब तो वो निश्चित रूप से जाके मंदिर का शिलान्यास करें, भूमि पूजन करें, कुछ भी करें। लेकिन नरेंद्र मोदी इस देश के प्रधानमंत्री हैं और संविधान के अनुसार राष्ट्रपति के बाद प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के बाद प्रधानमंत्री, और प्रैक्टिकल में अगर कहें तो प्रधानमंत्री सबसे मज़बूत या सबसे जिम्मेदार वाला एक पद है। और प्रधानमंत्री हैं वो, इसलिए उन्हें किसी भी तरह के भूमि पूजन में, शिलान्यास में, उसके निर्माण में भाग नहीं लेना चाहिए, क्योंकि देश का संविधान और वो संविधान की उन्होंने शपथ ली है। मैं वैसे नहीं कर रहा, हालाँकि मैं मानता हूँ कि संविधान को तो बिल्कुल तार तार उन्होंने कर दिया है, पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया है, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय संविधान की शपथ ली है और संविधान कहता है कि जो भारत है, देश है, यानी सरकार है, वो किसी उस धर्म से उसका कोई लेना देना नहीं है। देश धर्मनिरपेक्ष है और सरकार का कोई धर्म नहीं है। जब सरकार का कोई धर्म नहीं है तो माननीय प्रधानमंत्री जी सरकार हैं, इसलिए प्रधानमंत्री का भी कोई धर्म नहीं है। तो संवैधानिक रूप से प्रधानमंत्री का जाकर अयोध्या में मंदिर का शिलान्यास के लिए भूमि पूजन करना पूरी तरह से गैर संवैधानिक है, गलत है। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की, बीजेपी की सारी राजनीति ही राम मंदिर के इर्द गिर्द घूमती है, तो उनका भूमि पूजन करना, जाना वो तो बनेगा ही। और आज की तारीख में मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह से ये सारी चीजें की जा रही हैं, वो ना तो भाजपा का मंदिर है, ना किसी देश का मंदिर है, ना किसी हिंदुओं का मंदिर है। वो तो ऐसा लग रहा है कि जैसे नरेंद्र मोदी जी का मंदिर है और वही जो करेंगे वही सब कुछ ठीक है, अन्यथा कुछ नहीं है। तो नरेंद्र मोदी जी आज की तारीख में अहम ब्रह्मास्मि है, मैं ही हूँ जो भी कुछ हूँ, मैं जो कर रहा हूँ वही ठीक है, मैं ही भूमि पूजन करूँगा, मैं ही निर्माण की ईंट रखूँगा, मैं ही नींव रखूँगा, वो सारी चीज कर रहे हैं। लेकिन मैं मानता हूँ कि धर्म से कोई लेना देना उनका नहीं है, किसी भी धर्म से हो। प्रधानमंत्री जो कर रहे हैं वो कोरी राजनीति है, और अगर और कड़े शब्दों में कहूँ तो ये राजनीतिक धंधे से ज़्यादा और कुछ नहीं है। ऐसे में प्रधानमंत्री का अयोध्या जाकर मंदिर के शिलान्यास के लिए भूमि पूजन करना और उसका पूरा प्रचार प्रसार करना पूरी देश में, पूरी दुनिया में, उसका लाइव टेलीकास्ट कराना, सारा मीडिया उसका लाइव टेलीकास्ट करेगा। जहाँ जहाँ भी इनकी सरकारें, आप दिल्ली की बात देखिए, दिल्ली के जो लोग हैं वो कह रहे हैं, दिल्ली के जो भाजपा के लोग हैं उनका कहना है कि 70 के 70 विधानसभाओं में एलईडी लगाई जाएगी, डायरेक्ट टेलीकास्ट किया जाएगा, दिवाली मनाई जाएगी। ऐसे समय में जब देश इतनी भयानक परिस्थिति से गुजर रहा है, जब देश में इक्यासी करोड़ तो खुद प्रधानमंत्री कह रहे हैं, जिनको उसी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जायजा लेने तो जा रहे हैं तैयारियों का, लेकिन वहीं पर अपहरण हो रहे हैं, फिरौती मांगी जा रही है, कत्ल हो रहे हैं। अभी आपने देखा कि आठ दिन पहले एक वकील को बुलंदशहर में धर्मेंद्र चौधरी जो हैं उनको किडनैप किया गया और उनका कत्ल कर दिया गया। पुलिस को पता ही नहीं है, पुलिस समझ नहीं पा रही। ठीक इसी तरह से देखें, कुछ दिन पहले जो कानपुर में संचित यादव का जो लैब टेक्नीशियन है उसको उठाया गया और उठाने के बाद में पहले तो उसकी रिपोर्ट ही नहीं लिखी गई, और जब एसएसपी के पास उनके परिवार वाले गए तब जाके रिपोर्ट लिखी गई, और उसके जब रिपोर्ट लिखी गई 26 तारीख को, उसके बाद उसका कत्ल कर दिया गया। उस सब के बावजूद भी 30 लाख रुपए फिरौती के दिलवा दिए गए, पुलिस ने दिलवाए। कहां गए पैसे? अब बाद में यह रिपोर्ट की जा रही है कि उसमें पैसे नहीं थे, उसमें तो केवल खाली था, खाली थैला था। ये जो चीजें हैं, एक तरफ कत्ल हो रहे हैं, अपहरण हो रहे हैं, बलात्कार हो रहे हैं, लोग अपने उनके साथ में जो जिस तरह की जुल्म और जातियाँ हो रही हैं उसके लिए प्रशासन के पास जा रहे हैं, सुनता नहीं है तो आत्मदाह कर रहे हैं। आपने देखा होगा अमेठी का मामला देखा होगा आपने। जो ये जो सारी की सारी चीजें हो रही हैं तो ध्यान किस पे दिया जाना चाहिए? लोगों के रोजगार पर, लोगों की रोजी रोटी पर, उनकी चिकित्सा पर, उनकी शिक्षा पर, उनकी सुरक्षा पर। इस पर कोई ध्यान नहीं है। ध्यान किस पे है? मंदिर पे है। ध्यान मंदिर के पूजन पर है। सारा प्रशासन आपने देखा होगा कि कितना बड़ा इंतजाम किया जा रहा है, कितना जबरदस्त पूरा अमला जो है अयोध्या का और वहां का जो पूरा अमला है फिरोजाबाद जो उसका है, सब प्रधानमंत्री के इसी कार्यक्रम में कोई वंदनवार बनवाएगा, कोई माला करेगा, कोई पुताई करवाएगा, कोई ये करेगा। और एक लाख पैकेट बनवाए जा रहे हैं। प्रसाद के एक लाख पैकेट, इसका मतलब एक लाख एक पैकेट बनवाए जा रहे हैं तो एक लाख लोगों तक बांटे जाएँगे ना वो, यही उसका मकसद है। और ऐसे समय में एक लाख लोग, मतलब आप कर क्या रहे हैं? ये वही प्रधानमंत्री हैं जो कहते हैं सोशल डिस्टेंसिंग का आप पालन कीजिए, और ऐसे ही समय में ये इतनी भीड़ जुटा के ये कार्यक्रम करने जा रहे हैं। तो किस तरह से है ये सब आप समझ सकते हैं। और देश इस सारी चीज को देख रहा है, देश इसे भूला नहीं है, और देश को जिस तरह से गुमराह किया जा रहा है, एक इसमें बड़ा षड्यंत्र यह है कि जो चीन के मसले पर यह सरकार पूरी तरह से फंसी हुई है, और चीन जो आके बैठा हुआ है हमारी जमीन में, जो पेंगोंग झील है उसमें फिंगर फोर से लेकर फिंगर एट के बीच में जो उसने टेम्परेरी हॉस्पिटल भी बना लिया है, अपना तोपखाना वगैरह सारा सब कुछ वहां पर लगाया हुआ है, और वो वहां से हटने को तैयार नहीं है। और अभी तो एक न्यूज ये भी आ रही है कि उत्तराखंड की तरफ भी चाइना ने अपनी जो है, आ, सेना को लाना जो शुरू कर दिया है, वहां भी वो जो है, गड़बड़ी कर रहा है। तो ये जो इन हालत में जब पूरी तरह से कोरोना के मामले में फेल, चाइना के मामले में फेल, लोगों को रोजगार देने के मामले में फेल, जो पूरी अर्थव्यवस्था है पूरी तरह से चौपट हो चुकी है, इस सरकार के पास अब जो वो हैं कर्मचारी हैं उनको पैसा देने के लिए पैसा नहीं है सरकार के पास में। उस स्थिति में सरकार ये सब कर रही है। अगर आप सच्चाई पूछें तो बीजेपी में अंदर ही अंदर बहुत जबरदस्त विद्रोह और आग सुलग रही है, वो दिखाई नहीं दे रही है, बाहर नहीं आ रही है, क्योंकि लोग डरे हुए हैं। क्योंकि पूरी बीजेपी जो काम करने के लिए है, अमित शाह का, मोदी जी का कितना रोल है राम मंदिर की बात तो सही है, अगर उसकी बात करी जाए तो जो आंदोलन करने वाले लोग हैं वो कोई और हैं, वो और रहे हैं, उसके लिए जो लड़ने वाले लोग रहे हैं, उस मुद्दे को उठा के ले जाने वाले जो लोग रहे हैं, तो उनका कहना अपनी जगह सही है। बट बात यह है विद्रोह बहुत है, अंदर अंदर जो है मत भिन्नता बहुत है, अंदर अंदर जो है विरोध बहुत है, लेकिन वो विरोध अभी सामने नहीं आ रहा। आएगा आने वाले समय में, जो आने वाला वक्त है उसमें वो विरोध बीजेपी के अंदर से विरोध आपको नजर आएगा, दिखेगा, ऐसी कोई बात नहीं है, आने वाला वक्त बताएगा। और सुब्रमण्यम स्वामी की जो ये बात है ये उस विरोध को ही दिखा रही है कहीं ना कहीं। यूं कहो कि सुब्रमण्यम स्वामी बोल देते हैं तो उनके बोलने की वजह से बाकी और लोग अभी बोल नहीं रहे हैं। आने वाला समय जो है इसको दिखाएगा निश्चित रूप से। और मेरा मानना यह है कि प्रधानमंत्री की जो जिम्मेदारी है वो लोगों के दुख दर्द को दूर करने की जिम्मेदारी है, लोगों को रोजगार देने की जिम्मेदारी है, लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएं उपलब्ध कराने की जिम्मेदारी है, लोगों की सुरक्षा की जिम्मेदारी है। और जब इतना कड़ा समय चल रहा हो, कठिन समय चल रहा हो, उस समय बाकी सारी चीजों को छोड़कर प्रधानमंत्री को जनता के साथ खड़ा होना चाहिए।
सर मेरा सवाल आप।
आज प्रधानमंत्री जनता के साथ नहीं, प्रधानमंत्री इन सारी चीजों में क्योंकि पूरी तरह से फेल हो चुके हैं, इसलिए यह नौटंकी की जा रही है।